Hello everyone and welcome again to Shiksha. So guys, last lecture के अंदर हमने स्ट्रक्चर ऑफ ट्रेड यूनियन देखा था। उसके अंदर हमने देखा डिफरेंट टाइप ऑफ यूनियंस जो होती हैं, जैसे क्राफ्ट टाइप हो गया, ऑक्यूपेशनल यूनियन हो गया, जनरल यूनियन हो गया, इंडस्ट्रियल यूनियन हो गया। अब जो हमारा फोकस है वो है कि इंडिया के अंदर जनरली क्या स्ट्रक्चर रहता है ट्रेड यूनियन का। तो सिमिलैरिटी है प्रीवियस लेक्चर से। तो प्रीवियस लेक्चर अगर किसी ने नहीं देखा है, स्पेसिफिकली लेक्चर नंबर टेन अगर आपने नहीं देखा है तो वो पहले देख लो, उससे लेक्चर नंबर इलेवन की क्लैरिटी ज़्यादा अच्छी जो है वो बनेगी। And P D F files link description में है, एक छोटा सा अमाउंट नाइन्टी नाइन रुपीज़ का पे करना है और आपको पीडीएफ सारी मिल जाएंगी, जो अभी लेक्चर्स डल रहे हैं इनकी भी, और जो पहले industrial relations के lecture two thousand twenty twenty one के अंदर डले थे वो वाले भी, सारी पीडीएफ्स आपको अवेलेबल हो जाएंगी उसके अंदर। तो स्ट्रक्चर के ऊपर आ जाएं फटाफट से। तो स्ट्रक्चर की जब हम बात करते हैं इंडिया के अंदर यूनियंस की, तो तीन बेसिकली यहाँ पर कैटेगरीज आ जाती हैं। एक जिसको हम बोलते हैं प्राइमरी यूनियन, दूसरा आ जाता है आपका सेंट्रल फेडरेशन। प्राइमरी यूनियंस आप टर्म से समझ पा रहे होंगे कि ये लोकल लेवल के ऊपर होगा, बिल्कुल ठीक है, ग्राउंड के साथ जो जुड़ा हुआ यूनियन होगा वो प्राइमरी यूनियन होगा। सेंट्रल फेडरेशन अपने को समझ में आ जाता है कि ये कुछ बड़ा है, ठीक है, ये नेशनल लेवल पे आ जाएगा। और इन दोनों के बीच में ना, प्राइमरी और सेंट्रल फेडरेशंस के बीच में एक टाइप आ जाता है जो आ जाती है आपकी स्टेट ब्रांचेस। एक एक करके इनको समझेंगे तीनों को कि प्राइमरी यूनियन में क्या होता है, सेंट्रल फेडरेशन में क्या होता है और स्टेट ब्रांचेस में क्या होता है। तो सबसे पहले तो प्राइमरी यूनियन की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि ये बेसिक यूनिट है। बेसिक यूनिट क्यों है? क्योंकि ये वर्कर्स के साथ, वर्कर्स के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है। ग्राउंड के ऊपर जो प्रेजेंस है वो प्राइमरी यूनियन की है, और जो मेंबर्स हैं, अब फॉर एग्जांपल कोई ट्रेड यूनियन फॉर्म हो रही है किसी कंपनी के अंदर या किसी इंडस्ट्री के अंदर या किसी फैक्ट्री के अंदर, तो वो जो फैक्ट्री की ट्रेड यूनियन है ना, एक तरीके से सीधी देसी भाषा में समझो, वो फैक्ट्री की जो यूनियन है वो एक प्राइमरी यूनियन है। वो मेंबर्स को रिक्रूट करेगी, कंपनी में काम करने वाले लोगों को रिक्रूट करेगी, उनका एक लोकल ऑफिस भी होगा जहां पर सारी प्लानिंग वगैरह हुआ करेगी, जहां पर जो मेंबर्स हैं ऑर्गेनाइजेशन के वो अपनी प्रॉब्लम्स लेकर के जाया करेंगे, जो उस इंडस्ट्री से रिलेटेड डिस्प्यूट अराइज होगा, जो लोगों को प्रॉब्लम होगी उसको सॉल्व करेगी। तो ये बिल्कुल ग्राउंड लेवल के ऊपर है, ये वर्कर्स के साथ डायरेक्टली अटैच्ड है, ठीक है। अब इसकी जो ऑर्गेनाइजेशन हो सकती है वो डिफर करेगी अकॉर्डिंग टू उस एरिया की लोकल सिचुएशंस क्या है, उस इंडस्ट्री के अंदर जो वर्कर्स है वो किस टाइप की प्रॉब्लम्स फेस करते हैं, ठीक है। और ये जो यूनियंस है ये काफी हद तक इंडिपेंडेंटली काम करती हैं, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल कोई शुगर मिल की इंडस्ट्री, शुगर मिल इंडस्ट्री की यूनियन बनी हुई है रीजनल लेवल पे, तो वो जो है फंक्शन करती है इंडिपेंडेंटली, या किसी एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन की कोई अगर यूनियन बनी हुई है तो वो इंडिपेंडेंटली उस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड जो मैटर्स होते हैं उसके ऊपर डिसीजन लेगी। अब प्राइमरी यूनियन की जब हम बात करते हैं तो इसको हम फर्दर क्लासिफाई कर सकते हैं तीन टाइप्स के अंदर।
एक तो आपकी इंडस्ट्रियल टाइप आ जाएगी, एक जनरल टाइप आ जाएगी और एक क्राफ्ट टाइप आ जाएगी। ये मोर और लेस वही क्लासिफिकेशन है या वही स्ट्रक्चर है जो हमने पिछले लेक्चर के अंदर डिस्कस किया था जब हम जनरल स्ट्रक्चर की बात कर रहे थे ट्रेड यूनियंस की। फिर भी इसको एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो इंडस्ट्री टाइप में प्राइमरी यूनियंस की अगर हम बात करें तो इसमें दो क्लासिफिकेशंस आ जाती हैं। अब देखो वेस्टर्न कंट्रीज के अगर अंदर आप देखो तो वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर ट्रेड यूनियन मूवमेंट जब शुरू हुई ना तो सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ या सबसे ज्यादा जो लोग यूनियंस फॉर्म करते थे वो होती थी क्राफ्ट यूनियन। ठीक है, क्राफ्ट यूनियन हमने लास्ट लेक्चर में समझा भी था ना कि क्राफ्ट यूनियन की सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ ही है क्योंकि ये स्ट्रांग रहती है, इनको ब्रेक करना बहुत मुश्किल है क्योंकि सेम क्राफ्ट के लोग एक साथ जुड़े हुए हैं। ठीक है, लेकिन इंडिया के अंदर वेस्टर्न कंट्रीज वाला मॉडल नहीं चला। जैसे वेस्टर्न कंट्रीज में क्राफ्ट यूनियन थी जो इनिशियली स्ट्रेंथ लेकर के आगे बढ़ी, इंडिया के अंदर जो ट्रेड यूनियंस इनिशियली स्ट्रेंथ के साथ काम कर रही थी वो थी आपकी इंडस्ट्रियल यूनियंस। ठीक है, अब ये इंडस्ट्री जो आपकी इंडस्ट्री टाइप आ जाती है क्लासिफिकेशन, इसमें दो आ जाती हैं। एक तो प्लांट लेवल इंडस्ट्रियल यूनियंस या एस्टेब्लिशमेंट लेवल यूनियंस भी आप उनको कह सकते हो, और दूसरी आ जाती है आपकी region cum industry level industrial unions. क्या होगा इनके अंदर ये समझते हैं। तो सबसे प्लांट पहले प्लांट लेवल इंडस्ट्रियल यूनियंस, ये सबसे ज्यादा कॉमन होती है इंडिया के अंदर। ये एक सिंगल प्लांट को कवर करेंगी, यानी कि एक सिंगल फैक्ट्री को या एक सिंगल कंपनी को कवर करेंगी, एंड उस कंपनी के अंदर या उस प्लांट के अंदर जो भी वर्कर्स काम कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी क्राफ्ट के वर्कर है, कोई भी काम करने वाले वर्कर है, वो इस ऑर्गेनाइजेशन को या इस यूनियन को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, अब कुछ ऐसी एस्टेब्लिशमेंट्स भी होती हैं जो इंडस्ट्री की डेफिनेशन में नहीं आती, जैसे एग्रीकल्चर है या पर्सनल सर्विसेज वाली कोई ऑर्गेनाइजेशन है, तो उस केस में टर्म एस्टेब्लिशमेंट यूज होगा। जैसे हमने यहाँ पर plant level industrial union use कर दिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ उन प्लांट्स में जहां पर कोई मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, कोई प्रोडक्शन हो रही है, वहीं पर ये यूनियन फॉर्म हो सकती है। और एग्रीकल्चर में भी ये यूनियन फॉर्म हो सकती है, लेकिन वहां पर हम टर्म क्या यूज कर देंगे, एस्टेब्लिशमेंट। तो plant level industrial union basically हो क्या गया कि एक सिंगल प्लांट को कवर कर रहा है, एक सिंगल ऑर्गेनाइजेशन को कवर कर रहा है, और उस प्लांट या ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वाले सारे वर्कर्स जो हैं वो इसको ज्वाइन कर सकते हैं। दूसरा आ गया region cum industry level. Region cum industry level के अंदर क्या होगा, जैसे प्लांट वाले में तो क्या है कि एक single organisation, region cum industry level के अंदर क्या होगा कि एक रीजन के अंदर एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री से रिलेटेड जितने भी इंप्लॉइज हैं, जरूरी नहीं है कि वो इंडस्ट्री सिंगल एम्प्लॉयर के अंडर है, अलग अलग मालिक हो सकते हैं उनके, लेकिन एक सिंगल टाइप ऑफ इंडस्ट्री है और उसके एम्प्लॉयज जो है आपस में मिलकर के ज्वाइन कर रहे हैं। जैसे आप राष्ट्रीय मिल मजदूर संघ हो गया या गिरनी कामगार यूनियन हो गया जो मुंबई के अंदर लोकेटेड है।
ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है आपका primary unions of general type. तो primary unions of general type again दो टाइप की आ जाती है, एक employer cum local level general unions और एक लोकल लेवल जनरल यूनियंस। ये क्या होता है, employer cum local level general unions क्या हो गया, इसके अंदर एक पर्टिकुलर फॉर एग्जांपल समझ लो एक एम्प्लॉयर है, एक बहुत बड़ा सा कोई आदमी है, मिस्टर अंबानी है। अब मिस्टर अंबानी की रिलायंस इंडस्ट्रीज है, रिलायंस इंडस्ट्रीज के अंदर आप देखोगे कि अलग अलग कंपनियां बनी हुई हैं, पेट्रोलियम की भी है, ठीक है, उसके बाद मोबाइल फोन्स की भी है, रिटेल चेन की भी है, अलग अलग कंपनी है, लेकिन मालिक सबका एक है, वो सारी की सारी रिलायंस इंडस्ट्रीज के अंदर आ रही हैं। तो अल्टीमेटली हुआ क्या, देखो कंपनियां अलग अलग बनी हुई हैं। अब देखा जाए तो तेल निकालने वाली कंपनी जो है रिलायंस की, उसका रिलायंस के जो आपके रिलायंस डिजिटल जैसे स्टोर बने हुए हैं, कुछ आपस में लेना देना नहीं है। लेकिन इसके अंदर होगा क्या, एम्प्लॉयर सिंगल है, मालिक एक है, तो उस मालिक के अंदर जितनी अलग अलग इंडस्ट्रीज है ना, उस उन सारे इंडस्ट्रीज के लोग मिलकर के एक यूनियन बना लेंगे। बात समझ में आई? मालिक एक है, इंडस्ट्री अलग अलग है, ठीक है, वो स्टील भी बना रहा है, वो जो है एक्सट्रैक्शन भी कर रहा है, मिनरल्स एक्सट्रैक्शन भी कर रहा है, वो प्रोडक्शन भी कर रहा है, वो मोबाइल फोन के टावर भी लगा रहा है, वो रिटेल स्टोर भी चला रहा है, ठीक है। कहने को तो इंडस्ट्री अलग अलग है लेकिन मालिक एक है। तो उस एक मालिक के अंदर अलग अलग इंडस्ट्रीज में काम करने वाले लोग एक यूनियन जो है वो बना लेंगे, ठीक है, या तो एक मालिक के अंदर या एक जगह पर। अब जैसे आप देखो रोहतास वर्कर्स यूनियन, ये बेसिकली एक यूनियन बनी हुई है जिसके अंदर रोहतास इंडस्ट्री है। अब रोहतास इंडस्ट्री सीमेंट भी बनाते हैं, शुगर भी बनाते हैं, पेपर भी बनाते हैं, केमिकल भी बनाते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर होगा क्या, जो भी चाहे सीमेंट बनाने वाले वर्कर हैं, चाहे शुगर बनाने वाले, चाहे पेपर बनाने वाले, वो इस यूनियन को ज्वाइन कर लेंगे। फिर आ जाती है local level general union. Local level general union के अंदर क्या हो गया, किसी भी इंडस्ट्री के हो आप, फॉर एग्जांपल नॉर्थ इंडिया या कोई स्टेट हो गया, फॉर एग्जांपल पंजाब, पंजाब में आप काम कर रहे हो, पंजाब की कोई यूनियन बनी हुई है, या यहां पर मैंने एग्जांपल यूज किया जमशेदपुर लेबर यूनियन। तो जमशेदपुर में कोई भी इंडस्ट्री है, मुझे नहीं फर्क पड़ता कि स्टील की है, कॉपर की है, आयरन की है, को, कोई भी इंडस्ट्री है, ठीक है, किसी भी मालिक के अंडर है, उस यूनियन को कोई भी वर्कर ज्वाइन कर सकता है उस पर्टिकुलर एरिया का, उस पर्टिकुलर लोकल एरिया का। उसको हम क्या कह देते हैं, local level general union. Text आप बहुत आराम से पढ़ सकते हो पीडीएफ डाउनलोड करके या वीडियो को पॉज कर करके। मैं यहाँ पर अल्टीमेटली टेक्स्ट आपको सारा रीड कर करके नहीं सुनाता हूँ क्योंकि उसमें बहुत ज्यादा टाइम जाएगा। मेरा काम है आपको समझाना। समझने के बाद टेक्स्ट को रीड जरूर करो, चाहे पीडीएफ डाउनलोड करके, चाहे एक बार पूरा वीडियो सुन के उसके बाद रोक रोक के। पहले पूरा वीडियो सुनना जरूरी है, ठीक है। अगर आप वीडियो को सुने बिना सीधा टेक्स्ट रीड करोगे तब भी काम खराब हो जाएगा। अगर आप वीडियो को सुनते सुनते बीच बीच में उसको पॉज कर करके सुनोगे तब भी वो फ्लो नहीं बनेगा आपका, ठीक है जी।
उसके बाद प्राइमरी यूनियंस में लास्ट आ जाती है आपकी craft type. Craft type union में आपको समझ पहले भी समझा चुका हूं जब हमने लास्ट लेक्चर डिस्कस किया था कि एक पर्टिकुलर क्राफ्ट या एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री से रिलेटेड होता है। ये लोकल लेवल पे भी हो सकती है, रीजनल या नेशनल लेवल पे भी हो सकता है। इंडिया के अंदर coal, textile, port and dock, railway, air, transport, post, इन सब के अंदर आपको ये देखने को मिलेगी, ठीक है। एग्जाम्पल्स में जैसे इंडियन नेशनल माइंस ओवरमैन आ गया, सर्वेयर, सरदार्स एसोसिएशन, ये सारी क्राफ्ट यूनियंस के एग्जाम्पल है। प्राइमरी यूनियंस के बाद नेक्स्ट आ जाती है आपकी सेंट्रल फेडरेशंस। तो सेंट्रल फेडरेशंस बेसिकली एपेक्स पे है। इंडिया के अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो सबसे पहले प्राइमरी यूनियंस आ जाती हैं, उसके बाद जो स्टेट ऑर्गेनाइजेशंस आ जाती हैं, फिर सेंट्रल फेडरेशन सबसे टॉप के ऊपर। अब ये जो सेंट्रल फेडरेशंस होती है ना, इनको ये जो छोटी छोटी प्राइमरी यूनियंस है ना, वो इनकी मेंबर बनती हैं और एक तरह से ये सेंट्रल फेडरेशन इनका बड़ा माई बाप बनता है और वो उनको गाइड करेगा, पॉलिसीज फॉर्म करने में हेल्प करेगा, उनके प्रॉब्लम और इश्यूज को नेशनल लेवल के ऊपर लेकर के जाएगा। अलग अलग यूनियंस काम कर रही हैं, ठीक है। एक इंडस्ट्री के अंदर ही दस यूनियन है, एक रीजन के अंदर पचास यूनियन है, एक स्टेट के अंदर सौ यूनियन है, पूरे देश के अंदर हजार यूनियन है, ठीक है। मैं सिर्फ एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, है ना। तो ये सब अलग अलग काम कर रहे हैं, लेकिन कोई नेशनल प्रॉब्लम है तो अल्टीमेटली ये सेंट्रल फेडरेशन इन सारी प्राइमरी यूनियंस के जो एक्शंस हैं उनको कोऑर्डिनेट करेगा, ठीक है। और अगर कोई प्राइमरी यूनियन कोई प्रॉब्लम फेस करती है उसको सॉल्व करने में भी सेंट्रल फेडरेशन हेल्प करता है। अभी हिंदुस्तान की बात करें तो यहाँ पर कुछ बारह सेंट्रल ट्रेड यूनियंस है इंडिया के अंदर, A I T U C, I N T U C, I I M S, U T U C, U T U C, Lenin, C I T U, B M S, N F I T U, T U C C, N L O, H M K P and I F F T U. मैंने सबके फुल फॉर्म्स नहीं दिए हैं, कुछ के छोड़े हुए हैं, वो इसीलिए छोड़े हैं ताकि थोड़ी सी मेहनत आप करो और इनके फुल फॉर्म्स देखो। पता होने चाहिए कि A I T U C की फुल फॉर्म क्या है, एब्रीविएशन का पता होना चाहिए इनका। इन बारह में से पांच को मेजर कंसीडर किया जाता है, जिसमें आपकी I N T U C, B M S, H M S, A I T U C और सी I T U आ जाएगा। ये डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाता है कि which among the following central federation comes comes under the major federation, ठीक है। वो पांच चार नाम दे देगा आपको या पांच छह नाम दे देगा, A B C, B C D, इस टाइप का ऑप्शन भी वो आपको दे सकता है। क्वेश्चन सारे मैंने एमसीक्यू कोर्स के अंदर डाले हुए हैं, ठीक है। लास्ट में आ जाती है आपकी स्टेट ब्रांचेस। स्टेट ब्रांचेस एक तरह से जो आपकी सेंट्रल फेडरेशन है ना, इन्हीं की स्टेट ब्रांचेस होती हैं। इनको फ्रीडम दी जाती है कि अपने अफेयर्स को मैनेज करें, लेकिन कोई भी मेजर डिसीजन लेना है तो वो ही सेंट्रल फेडरेशन के थ्रू ही लेगी। स्टेट ब्रांचेस का मेनली काम क्या होता है कि ये प्राइमरी यूनियंस के साथ एक कनेक्ट जो है वो मेंटेन करके रखें। And with this we are done with the structures of trade unions in India, and I hope कि एक क्विक लेक्चर में बिना टाइम आपका वेस्ट हुए आपको कुछ चीजें समझ में आई होंगी। और अगर नहीं भी कुछ समझ में आया, व्हाट्सएप नंबर है, मेल है, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन करो, पूछो, आपके लिए हाजिर हूं ट्वेंटी फोर सेवन। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, till then take care and bye.